नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है आप सभी के कैरियर को लेकर के। तो बेटा, आप सभी ने अपना ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम्स दे दिए हैं और जल्दी ही आपका रिज़ल्ट भी आने वाला है। इसी दौरान आप में से कुछ बच्चे तैयारी कर रहे हैं अपने सी यू ई टी एग्ज़ाम की, कुछ का हो गया है और कुछ सब्जेक्ट्स का होना बाकी है। इसके साथ ही साथ Delhi SCERT ने डाइट के एडमिशन के प्रोसेस को स्टार्ट कर दिया है। अब डाइट क्या होता है? तो बेटा, आप लोग में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जब स्कूल में पढ़ रहे होंगे, मोस्टली अगर मैं गर्ल्स की बात करूं तो उनकी इच्छा होगी स्कूल में ऐसे टीचर बनने की। तो डाइट आपको एक ऐसा कोर्स है जो इन फ्यूचर जब आप डाइट कर लेंगे तो आप टीचर बन सकते हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में और as well as private schools में भी। तो बेटा, डाइट को deled या फिर कुछ अदर स्टेट्स में Jbt भी बोला जाता है। बेटा, ये दो साल का कोर्स होता है और SCERT एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है जो आपको डाइट कराता है। जिस तरह से आप में से कुछ बच्चे गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़े हैं, इसी तरह से ये जो डाइट है ये गवर्नमेंट कॉलेजेस के थ्रू ही आप लोगों को कराई जाएगी, लेकिन इसके लिए आपको एंट्रेंस देना होगा। तो वही सब जानकारी मैं इस वीडियो में लेकर के आई हूँ। आशा करती हूँ वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। तो बेटा, ग्यारह तारीख को SCERT ने, यानी कि ग्यारह जुलाई जो अभी गई है, ग्यारह जुलाई में SCERT ने डाइट का जो प्रॉस्पेक्टस है वो अपनी वेबसाइट जो कि यहाँ पर दे रखा है W W W dot S C E R T Delhi admission dot nic dot in पर अपलोड कर दिया है। ठीक है बेटा, अब इसके अंदर आपको पंद्रह से चौबीस जुलाई के बीच, ठीक है, आज ट्वेंटी फर्स्ट है, इसका मतलब आप लोगों के पास अभी तीन दिन और रहते हैं इस फॉर्म में अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पर आप फॉर्म डाल सकते हैं, ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकते हैं। ये आपका कंप्यूटर बेस्ड entrance test होगा, ठीक है, और जो आपको सेंटर प्रोवाइड किया जाएगा SCERT के द्वारा, ऑनलाइन मोड होगा और ऑनलाइन मोड पर ही आपकी जो फीस है वो सबमिट होगी। फीस सबमिट आप credit card, debit card, internet banking, UPI और रुपए से कर सकते हैं। चाहे तो बेटा आप खुद भी इस फॉर्म को भर सकते हैं या आप बाहर भी जा कर के इस फॉर्म को फिल करा सकते हैं। अब है 25 और 26 जुलाई, इसमें आप क्या कर सकते हैं बेटा? अगर आपने फॉर्म भर दिया है और आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई है तो आप उसको ठीक कर सकते हो सिर्फ दो दिन, 25 और 26 जुलाई में, ठीक है। किसको छोड़कर? एक तो आपका नेम नहीं बदला जाएगा और दूसरा आपकी डेट ऑफ बर्थ नहीं बदली जाएगी। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है तो आप उसको ठीक कर सकते हो। उसके बाद बेटा सात अगस्त, सात अगस्त को आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है अपना एडमिट कार्ड, जो कि होने वाला है कंप्यूटर बेस्ड entrance test के लिए। यहीं पर आपको कहाँ पर एग्ज़ाम देना है इस एडमिट कार्ड में मेंशन होगा। बारह तारीख को conductation of computer based entrance test, ठीक है बेटा, यानी कि जो एडमिट कार्ड पर आपको वेन्यू दिया गया है उस वेन्यू पर आपका एग्ज़ाम होगा। कब? बारह अगस्त को। तो इस चीज़ को याद रख लीजिए, बारह अगस्त को आपका एग्ज़ाम भी है डाइट का, ठीक है। अब है बाईस तारीख को, बाईस तारीख को रैंक ऑफ कैंडिडेट्स जो है वो लोग डिस्प्ले कर देंगे। कहाँ पर डिस्प्ले करेंगे ये वेबसाइट उन्होंने साथ के साथ आपको दे रखी है। तेईस से पच्चीस यानी कि तेईस, चौबीस और पच्चीस को इसके अंदर एडिटिंग की जाएगी, ठीक है, अगर कोई एडिटिंग होना बाकी होगा तो। सत्ताईस तारीख को बेटा फर्स्ट मेरिट लिस्ट एडमिशन की निकाली जाएगी। अब इसमें और जो इन्होंने रैंक डिटेल दी है यानी कि बाईस तारीख को, इसके अंदर क्या अंतर है समझ लीजिए। बाईस अगस्त मतलब कि बारह अगस्त को दो सौ बच्चों ने एग्ज़ाम दिया। ये बहुत ही छोटा मैं डिजिट्स आपको बता रही हूँ, काफ़ी बच्चे एग्ज़ाम देते हैं। तो समझिए बाईस अगस्त को दो सौ बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, तो जो रैंक निकालेंगे वो, तो वो पूरे दो सौ बच्चों का निकालेंगे, ठीक है। दो सौ बच्चों ने कितने मार्क्स लाए उस एंट्रेंस टेस्ट में वो दिखाएंगे। और उसके बाद सत्ताईस अगस्त को जो मेरिट लगेगी उसके अंदर से अगर उनके पास जितनी भी सीट अवेलेबल होंगी, समथिंग अगर उनके पास हंड्रेड सीट अवेलेबल हैं तो वो उसमें से सत्तर या पचहत्तर जो भी उनका क्राइटेरिया होगा उसके अकॉर्डिंग फर्स्ट मेरिट निकाल देंगे, ठीक है बेटा। जब फर्स्ट मेरिट आ जाएगी तो उनतीस से और हाँ उनतीस से इकतीस के बीच बेटा क्या होगा कि फर्स्ट एडमिशन लिस्ट के अकॉर्डिंग जो आपको इंस्टीट्यूट दिया जाएगा, है ना, जिसके ज़्यादा नंबर होंगे उसको पास का इंस्टीट्यूट मिलेगा, जिसको थोड़ा मेरिट से थोड़ा दूर होगा उसको थोड़ा दूर का इंस्टीट्यूट मिलेगा। उनको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करानी होगी और दो सेट्स में उनको अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाने होंगे, ठीक है। वहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराएंगे, अगर सब कुछ ठीक रहा तो आपका एडमिशन हो जाएगा। अब दो से पाँच तारीख के बीच क्या होगा? दो से पाँच तारीख के बीच वो लोग सेकेंड एडमिशन लिस्ट निकालेंगे। अगर उनकी सीट कुछ खाली रह गई है फर्स्ट मेरिट से, तो वो सेकंड मेरिट, क्योंकि कुछ लोगों के डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है या कोई भी रीज़न हो सकता है, एडमिशन नहीं लेना चाह सकता बच्चा, कहीं और एनरोल कर ले वो, तो उस केस में सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी और फिर उसके भी दो सेट सबमिट करने होंगे। ये सारी प्रक्रिया होगी दो सितंबर से लेकर के पाँच सितंबर के बीच। उसके बाद आठ सितंबर को थर्ड मेरिट लिस्ट निकलेगी, अगर उनके पास वापस से कोई भी शीट बाकी बचती है तो। और फिर वही सब आ, आप लोगों का मेरिट और दो सेट के डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं। ये सारा प्रोसेस होगा नौ सितंबर तक। उसके बाद बारह सितंबर से लेकर चौदह सितंबर के बीच physically reporting of candidate at his her finally allotted diet institute and deposit original verified documents. बारह से और चौदह के बीच जितने भी तीनों मेरिट लिस्ट निकली हैं उसके अंदर अब आपको अपने फाइनल डॉक्यूमेंट सबमिट कर लेने हैं, जिन जिन को भी बुलाया होगा, और आपकी एडमिशन हो जाएगी। पंद्रह सितंबर से लेकर के उन्नीस सितंबर के बीच क्या होगा? Withdrawal of admission through online mode only from the candidates login ID. पंद्रह से उन्नीस तारीख के बीच ऑनलाइन मोड पर एडमिशन्स निकाले जाएंगे और इसके अंदर वही कैंडिडेट लिए जाएंगे जिन्होंने लॉगिन किया होगा। इसके साथ ही साथ बारह सितंबर को वो लोग एक नोटिफिकेशन निकालेंगे, एडमिशन होंगे मैनेजमेंट कोटा के, जिसको हम एस एफ एस कैटेगरी बोल देते हैं, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग एक अलग से एडवर्टाइजमेंट ये लोग निकाल देंगे एडमिशन के लिए। और इकतीस आठ तक जो भी इनका सेशन है वो ख़त्म हो जाएगा मेरिट के अकॉर्डिंग एडमिशन वाला। इसी के साथ बेटा एक ऑनलाइन काउंसलिंग का शेड्यूल ये लोग अप-, आ, निकालते हैं, तो उसका शेड्यूल क्या होगा, कैसे होगा, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो जब आप लोगों का मेरिट वाला जो एडमिशन प्रोसेस है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद ऑनलाइन काउंसलिंग के थ्रू अगर इनके पास कुछ शीट्स बचती हैं तो उस ऑनलाइन काउंसलिंग से ये उन शीट्स को फिल करेंगे और उसके लिए कैंडिडेट को एक हज़ार रुपये सबमिट करने होंगे और ये एक हज़ार रुपये वापस नहीं होंगे, चाहे आपका सिलेक्शन होता है और चाहे आपका सिलेक्शन नहीं होता, दोनों केस में।
27 सितंबर को आप लोगों का जो ऑनलाइन काउंसलिंग होगी उसके अंदर कौन से कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे वो लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी और इसी साइट पर हो जाएगी। अब 27 और 28 सितंबर में फर्स्ट काउंसलिंग की लिस्ट डिक्लेयर की जाएगी। जो काउंसलिंग आपकी हुई है उस काउंसलिंग के अकॉर्डिंग फर्स्ट काउंसलिंग की लिस्ट ये लोग डिक्लेयर कर देंगे और उसके अंदर जिन स्टूडेंट्स का नंबर आया होगा वो उसी तरह से दो सेट्स लेकर के जाएंगे और अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कराएंगे। 30 सितंबर से लेके और 3 अक्टूबर तक सेकेंड काउंसलिंग की जो लिस्ट है वो डिक्लेयर होगी और उसी के अकॉर्डिंग बच्चे एडमिशन लेंगे। पंद्रह सॉरी पाँच अक्टूबर को वही प्रोसेस होगा, यानी कि जिन्होंने सिलेक्शन लिया है फर्स्ट मेरिट में और सेकंड मेरिट में वो लोग जाएंगे और अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करा देंगे। 10 अक्टूबर को डिक्लेरेशन होगा, नोटिफिकेशन निकलेगा लिस्ट का, एडमिशन का, अगर उन लोगों के पास शीट होगी तो। देख लीजिए बेटा, दूसरी बार ऑनलाइन एडमिशन या ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए लिस्ट तभी निकालेंगे वो 10 अक्टूबर को जब उनके पास वैकेंट सीट होगी, अदरवाइज़ नहीं निकालेंगे। अगर उन्होंने सेकंड ऑनलाइन काउंसलिंग की लिस्ट निकाली है तो उस प्रोसेस को ये 10 दिन के अंदर कवर कर लेंगे और 20 अक्टूबर को ये एडमिशन क्लोज़ कर देंगे, चाहे फिर वो मेरिट बेस पर है और चाहे वो ऑनलाइन काउंसलिंग के बेसिस पर है। तो दोस्तों ये हुई बात कि कौन सी डेट में फॉर्म ओपन हो रहे हैं अप्लाई करने के लिए, कौन सी डेट में ख़त्म हो रहे हैं, कब रिजल्ट आएगा, कब किस तरह से आप एनरोल करेंगे। अब आ जाते हैं दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट बात के लिए कि कौन से बच्चे एलिजिबल हैं एनरोल करने के लिए, यानी कि आपके डाइट के लिए आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या रखी गई हैं। तो सबसे पहले जो भी बच्चा डाइट में एडमिशन लेना चाहता है या deled_diet course में एडमिशन लेना चाहता है उसने ट्वेल्थ क्लास को पास कर लिया होना चाहिए या उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री हो, किसी दूसरे बोर्ड से उसने किया हो, सीबीएसई के अलावा कोई दूसरे बोर्ड से किया हो तो वो भी एलिजिबल है यहाँ पर। लेकिन एडमिशन वो करेगा तो उसके 50% मार्क्स कम से कम होने चाहिए एग्ज़ाम में, है ना। अगर आपको लगता है कि आपके ट्वेल्थ क्लास में 50% बन जाएंगे तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और वो 50% आपके टॉप 5 सब्जेक्ट के होने चाहिए। आप में से कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास 6 या 7 सब्जेक्ट ट्वेल्थ में थे, तो आपको उनमें से कोई से भी 5 सब्जेक्ट चुन लेने हैं, ठीक है। और जो आप 5 सब्जेक्ट बेटा चुनोगे तो उन 5 सब्जेक्ट में आपके पास एक लैंग्वेज मस्ट होनी चाहिए, ठीक है। एक से ज़्यादा लैंग्वेज भी आप भर सकते हो, लेकिन एक तो कम से कम उसके अंदर लैंग्वेज होनी चाहिए। सेकंड बेटा जो ये लोग कह रहे हैं Five percent relaxation of marks in the qualifying examination is allow for candidate belonging and applying under the categories of schedule caste, यानी कि एससी कैंडिडेट्स के लिए, एसटी कैंडिडेट्स के लिए, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन इन्होंने दिया है। यानी कि अगर उनके ट्वेल्थ क्लास में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स हैं तो वो एलिजिबल हैं डाइट का फॉर्म फिल करने। इसके अलावा बेटा आप लोगों के लिए ये बोला हुआ है कि आप फिज़िकल फिटनेस आपकी सही होनी चाहिए, तबीयत आपकी ख़राब नहीं होनी चाहिए। थर्ड जो इम्पोर्टेंट है इसके अंदर एज लिमिट क्या होनी चाहिए, तो बेटा 30 सितंबर 2022 तक आपकी जो एज है वो 24 साल से ज़्यादा ना हो। तो 24 साल से ज़्यादा सिर्फ एक कंडीशन इन्होंने दे रखी है कि 5 साल का रिलैक्सेशन दे दिया जाएगा उन लोगों को जो आ, किससे बिलोंग करते हैं, एसटी कैटेगरी से, एससी कैटेगरी से और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से। ठीक है, इन तीन कैटेगरीज के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है, यानी कि ट्वेंटी नाइन ईयर तक भी ये लोग एनरोल कर सकते हैं डाइट के एडमिशन के लिए। तो बेटा ये सभी इम्पोर्टेंट जानकारी थी आपके लिए अगर आप डाइट का फॉर्म भरना चाह रहे हैं तो। आशा करती हूँ बेटा वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। बेटा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रख देना, वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करना मत भूलना।